प्रदेश में सरकार किसी की भी बने, भाजपा हो या कांग्रेस, अलवर जिला राजनीति का प्रमुख केंद्र रहा है। यहाँ से राजनीतिक निर्णय हो या फिर जनता की ओर से चुने गए जनप्रतिनिधियों का आंकड़ा, ये पूरे देश में पढ़ा और समझा जाता है। अलवर कई जिलों का राजनीतिक भविष्य तय करता है। यही कारण है कि चुनाव में यहाँ प्रमुख दलों के बड़े नेता आते हैं। इस बार चुनाव में भी कांग्रेस और भाजपा ने खूब जोर लगाया है। स्टार प्रचारकों ने भी खूब माहौल बनाया। जानकर कहते हैं कि प्रदेश में इस बार सरकार चाहे किसी भी दल की बने, लेकिन अलवर में कोई ना कोई मंत्री जरूर बनेगा। यानी प्रदेश की राजनीति में अलवर की भागीदारी कम नहीं होगी। कुछ नेता कयास लगा रहे हैं कि जीत गए तो वे मंत्री बन सकते हैं। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में कांग्रेस की सरकार बनी, अशोक गहलोत मुख्यमंत्री बने। कांग्रेस ने एक सौ तिरपन विधायक राज्य से जीते थे। अलवर में भी अधिकांश विधायक कांग्रेस पार्टी ही जीत पाई थी। उस समय गहलोत सरकार में खैरथल विधायक चंद्रशेखर को जेल राज्य मंत्री बनाया गया था। इसी तरह 2003 में भाजपा की सरकार बनी। पार्टी में 120 विधायक थे। अलवर से भाजपा के तीन विधायक जीते थे। इनमें से धर्मपाल चौधरी को सरकार में संसदीय सचिव बनाकर लाल बत्ती दी गई थी। बात 2008 की करें तो कांग्रेस की सरकार बनी जब सीएम अशोक गहलोत फिर मुख्यमंत्री बने थे। तब यहां कांग्रेस के तीन विधायकों में से तिजारा विधायक इमामुद्दीन अहमद खान को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। इसके अलावा कांग्रेस नेता करण सिंह यादव को 20 सूत्रीय कार्यक्रम का उपाध्यक्ष बनाकर कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया। कृष्ण मुरारी गंगावत को देवस्थान प्रन्यास बोर्ड का अध्यक्ष बनाकर राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया था। वर्ष 2013 में फिर एक बार भाजपा की सरकार बनी। राज्य में भाजपा के एक विधायक जीते थे। अलवर में भी 11 में से 9 विधायक भाजपा के बने। इनसे पहले इनमें पहले हेम सिंह भड़ाना को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। इसके बाद बहरोड विधायक जसवंत यादव को भी सरकार में कैबिनेट मंत्री का पद मिला। उस दौरान भाजपा में रहे डॉक्टर रोहतास शर्मा को अंतर्राज्यीय जल निराकरण समिति का अध्यक्ष बनाकर कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया। इसके अलावा संदीप यादव को युवा बोर्ड का उपाध्यक्ष बनाकर राज्य मंत्री बनाया गया। देवी सिंह शेखावत को नगर विकास न्यास अलवर का अध्यक्ष बनाया गया। वर्ष 2018 में कांग्रेस की सरकार बनी। इस बार अलवर से कांग्रेस के पांच विधायक जीते। इनमें से टीकाराम जूली और शकुंतला रावत को कैबिनेट मंत्री बनाया गया और बाद में वे कांग्रेस में शामिल हुए दीपचंद खैरिया को किसान आयोग में उपाध्यक्ष बनाकर राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया। इसके अलावा कांग्रेस नेता जुबेर खान को मेवात विकास बोर्ड का अध्यक्ष बनाया। संदीप यादव को बीड़ा भिवाड़ी का अध्यक्ष बनाया गया। कुल मिलाकर अब एक बार फिर 2023 के विधानसभा चुनावों के बाद परिणाम 3 दिसंबर को आने वाले हैं। देखते हैं अलवर की राजनीति किस करवट बैठती है।